नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, मैं आप लोगों को एनसीईआरटी बुक क्लास ट्वेल्थ समाजशास्त्र चैप्टर एक, संरचनात्मक परिवर्तन पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, उपनिवेशवाद का हमारे जीवन पर किस प्रकार का प्रभाव पड़ा है? आप या तो किसी एक पक्ष जैसे संस्कृति या राजनीति का को केंद्र में रखकर या सारे पक्षों को जोड़कर विश्लेषण कर सकते हैं। उत्तर, ब्रिटिश उपनिवेशवाद जो कि पूंजीवाद पर आधारित था, ने सीधे तौर पर निजी लाभ तथा ब्रिटिश पूंजीवादी के हितों पर अपना ध्यान केंद्रित किया। जो कि नीतियाँ बनाई गई उसका उद्देश्य ब्रिटिश पूंजीवादी पूंजीवाद को विस्तारित तथा मजबूत कराना था। उसने कृषिगत भूमि के नियमों में भी बदलाव किए। क इसने न केवल भूमि के स्वामित्व में बदलाव किए, बल्कि इस नीति ने यह भी निर्धारित किया कि कौन सी फसल का उत्पादन किया जाना चाहिए तथा किसका नहीं। किसका नहीं। ख इन नीतियों ने वस्तुओं के उत्पादन तथा वितरण की पद्धति में भी बदलाव किए। ग इसने विनिर्माण क्षेत्रों में भी हस्तक्षेप किया। घ इसने जंगलों पर नियंत्रण करके पेड़ों का सफाया कर वहां बागान लगाना प्रारंभ कर दिया। अंग उपनिवेशवाद ने वन अधिनियम लागू किया। इसके कारण जनजातियों तथा चरवाहों के जीवन में बदलाव आया। च इसने लोगों को भारत के एक भाग से दूसरे भाग तक आने जाने को भी सुगम बनाया। इस कारण लोगों में जागरूकता बढ़ी तथा ब्रिटिश उपनिवेशवाद के विरुद्ध असंतोष और मुखर हुआ। उपनिवेशवाद ने हमारे संस्कृति और राजनीतिक जीवन को काफ़ी प्रभावित किया तथा कोमोवेश इसे एक दूसरे के साथ मिलाने का भी काम किया। गतिशीलता तथा आधुनिक विचारधारा को अपनाने के कारण लोगों ने स्वतंत्रता तथा मानवाधिकारों के बारे में सोचना प्रारंभ किया। इसने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की नींव को तैयार किया। उपनिवेशवाद का एक महत्वपूर्ण सामाजिक प्रभाव भी था, जैसे कि भारतीय मध्यम वर्ग की जीवन शैली में परिवर्तन आया। इसके खान पान, भाषा तथा पहनावे में भी परिवर्तन आया। उपनिवेशवाद का भारतीय समाज पर पड़ने वाला राजनीतिक प्रभाव बहुत ही गहरा था। इसने हमारे राष्ट्रीय आंदोलन, राजनीतिक पद्धति, संसदीय तथा विविध पद्धति, संविधान, शिक्षा पद्धति तथा पुलिस सहायता के नियम तथा कुल मिलाकर पूरे राजनीतिक संरचना में उपनिवेशवाद के कारण बदलाव आए।
प्रश्न नंबर दो, औद्योगिकीकरण और नगरीकरण का परस्पर संबंध है, विचार करें। उत्तर, औद्योगिकीकरण का संबंध यांत्रिक उत्पादन के उदय से है, जो शक्ति के गैर मानवीय संसाधन जैसे भाप या विद्युत पर निर्भर होता है। औद्योगिक समाज की एक प्रमुख विशेषता है कि लोग कृषि के बजाय अधिक संख्या में कारखानों, ऑफिसों और दुकानों में काम करते रहें। नब्बे प्रतिशत से भी अधिक लोग कस्बों और शहरों में रहते हैं, क्योंकि वहीं पर रोजगार तथा व्यवसाय के अधिक अवसर होते हैं। ब्रिटिश का ब्रिटिश का समान औद्योगिकरण से गुजरने वाला पहला समाज था, अतः सबसे पहले ग्रामीण से रूपांतरित होकर नगरीय देश बना। ब्रिटिश शासन काल के दौरान कुछ क्षेत्रों में औद्योगिकरण के कारण पुराने नगरीय केंद्रों का क्षरण हुआ। उपनिवेशी शासनकाल के दौरान पुराने नगरीय केंद्रों का क्षरण हुआ तथा नए उपनिवेशवादी नगर बस गए। उदाहरण, सूरत और मसूलीपट्टनम ने अपना आकर्षण खो दिया तथा मुंबई तथा चेन्नई महत्वपूर्ण शहर बनकर उभरे। जब ब्रिटिश ने निर्माण क्षेत्रों में तेजी आई हुई थी, तब भारत के परंपरागत निर्यातक वस्तुओं रेशम तथा कपास के उत्पादन तथा निर्यात में गिरावट आई, क्योंकि यह मैनचेस्टर की प्रतियोगिता नहीं कर सकते थे। उन्नीसवीं शताब्दी के अंत में भारत के कुछ शहरों में औद्योगिकरण के कारण उनकी जनसंख्या में तेजी तेजी से वृद्धि हुई। पूर्वी भारत के उन क्षेत्रों के अतिरिक्त यहाँ ब्रिटिश का आगमन जल्दी तथा संघनन था। दूसरे क्षेत्र अधिक समय तक इससे अप्रभावित रहे। उदाहरण, सुदूर गाँवों की ग्रामीण शिल्पकला इससे काफ़ी समय तक अप्रभावित रही। इन पर प्रभाव तभी पड़ा जब रेलवे का विस्तार हुआ। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत सरकार ने औद्योगिकीकरण के संरक्षण तथा संवर्धन के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाए। उदाहरणीय उदारीकरण की वर्तमान नीति के कारण शहरों का तीव्र विकास हुआ। प्रश्न नंबर तीन, किसी ऐसे शहर या नगर को चुनें जिससे आप भली भांति परिचित हैं। उस शहर नगर के इतिहास, उसके उदय और विकास तथा सम सामयिक स्थिति का कारण का वितरण दें। उत्तर स्वयं करें। प्रश्न नंबर चार, आप एक छोटे कस्बे या बहुत बड़ा शहर या अर्ध नगरीय स्थान या एक गाँव में रहते हैं। जहाँ पर जहाँ आप रहते हैं उस जगह का वर्णन करें। वहाँ की विशेषताएँ क्या हैं? आपको क्या लगता है कि वह एक कस्बा है, शहर नहीं है, शहर नहीं, एक गाँव है, कस्बा नहीं, यह शहर है, गाँव नहीं। जहाँ आप रहते हैं क्या वहाँ कोई कारखाना है? क्या लोगों का मुख्य व्यवसाय खेती है? क्या व्यवसाय वहाँ निर्णायक रूप से प्रभावशाली है? क्या वहाँ इमारतें हैं? क्या वह शिक्षा की सुविधाएँ उपलब्ध हैं?
लोग लोग कैसे रहते और व्यवहार करते हैं? लोग किस तरह बात करते और कैसे कपड़े पहनते हैं? उत्तर स्वयं करें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.